ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघव राम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल आप और आपका भविष्य कार्यक्रम में एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं धनु राशि के लोगों का आने वाला ढाई वर्ष कैसा होगा। अभी 29 मार्च 2025 को धनु राशि के लोगों पे ढैया प्रारंभ होने वाली है। शनि की जो ढैया प्रारंभ होगी तो उसका क्या प्रभाव धनु राशि के लोगों पर पड़ेगा, इस बारे में आज हम आप लोगों को विस्तार से बताएँगे। अब चूँकि धनु राशि का स्वामी गुरु आप देखोगे कि वृषभ राशि में चल रहा है और ये गुरु 15 मई 2025 को ये मिथुन राशि में जाएगा। अब जब धनु राशि का स्वामी केंद्र में आएगा तो एक कहावत है कि केंद्र में बैठा हुआ गुरु उसी प्रकार उस कुंडली को सुरक्षित, सुंदर और भाग्यवान बनाता है। जैसा कि सूर्य के निकलने पर अंधेरा गायब हो जाता है, ऐसे ही गुरु का केंद्र में बैठना लाभप्रद होता है। परंतु चूँकि गुरु यहाँ मिथुन राशि में 26 अक्टूबर 2025 तक रहेगा, 26 अक्टूबर 2025 से गुरु कर्क राशि में यानी कि अष्टम घर में आएगा। आठवां गुरु बहुत शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन चूँकि ये गुरु आपका 5 दिसंबर 2025 को ये बकरी होकर पुनः मिथुन राशि में आ जाएगा। बकरी का मतलब उल्टा। अब हम आपको बताना चाहते हैं कि 29 मार्च 2026 को गुरु शनि 29 मार्च 2025 को शनि जब मीन राशि में आएगा, मीन राशि का मतलब आपके चतुर्थ घर में, तो ये आपके ऊपर ढैया प्रारंभ करेगा। अब यहाँ पर ढैया प्रारंभ होने से एक सबसे बड़ी समस्या ये रहेगी कि आपका जो कार्य है उसमें थोड़ी शिथिलता आ जाएगी। परिवार में भी छोटी-छोटी बातों पर आपको क्रोध आएगा। परिवार के अन्य सदस्य वो अच्छा भी बोलेंगे लेकिन आपके समझ में वो बुरा ही लगेगा। ये शनि की ढैया की विशेषता है। अब चूंकि आपके धन भाव और पराक्रम भाई स्थान का स्वामी शनि है, शनि जब मीन राशि में आएगा तो ये आपके मित्रों से भी थोड़ा मतभेद उत्पन्न करेगा। वाहन आदि आपके ठीक-ठाक अच्छे कंडीशन में रहेंगे, लेकिन उसमें भी कुछ ना कुछ कमी खराबी आती रहेगी।
अगर आप घर इत्यादि बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आप धीरे धीरे अपना प्रयास जारी रखिए। मित्रों के मामले में अगर कोई मित्र आपसे हँसी मजाक में कोई ऐसी बात कहता है जो आपको बुरा लगे, लेकिन आपको उस बात का को नज़रअंदाज करना है, क्योंकि 25 मार्च 2025 से शनि आपके चतुर्भाव में बैठ के आपके रोग, शत्रु, कर्ज स्थान को देखेगा। अगर आपने किसी से कर्जा ले रखा है या किसी से कर्ज की ज़िम्मेदारी ले रखी है तो आपको तनाव मिल सकता है। कर्ज अगर आपने लिया रखा है तो आप धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा कर्ज को निपटाते रहिए। लेकिन अगर आप ज़िम्मेदारी किसी के लिए है तो बेवजह आप परेशानी में फंस सकते हैं। इसलिए इस बात का ध्यान रखिए कि जब तक शनि की ढैया यानी ढाई वर्ष तक आपको किसी के कर्ज आदि में गारंटर ना बने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। शनि यहाँ से बैठ के आपके दसम घर को देखेगा। आपके अधिकारियों से भी आपके थोड़े वैचारिक मतभेद आ सकते हैं। विशेषकर आपके पिता के साथ आपके संबंध में कुछ विचारों में कमी आ सकती है, परंतु आप अपने पिता, माता, अपने घर के बड़े बुजुर्गों का जितना अधिक सम्मान करेंगे उतना आपके कार्य में उन्नति होगी। ऐसा नहीं है कि ढैया हमेशा नुकसान ही करता है, ये आपके कुंडली में बिल्कुल लागू नहीं होता है। शनि की ढैया में भी बहुत लोगों को मैंने बहुत बड़े-बड़े आदमी बनते देखा, बड़े-बड़े उद्योग में सफलता पाते देखा है, लेकिन उनके अंदर एक विशेषता ये देखा है कि उनके अंदर किसी तरह का घमंड नहीं है। साथ ही वो अपने बड़े बुजुर्गों का पूरा सम्मान करते हैं। अब शनि यहाँ पे बैठ के आपके शरीर को यानी राशि को देखेगा, आपके अंदर थोड़ा आलस्य आ जाएगा। आपको अपने आलस्य का त्याग करना है, क्योंकि आप आपके आलस्य को हावी नहीं होने देंगे तो आपके काम चलते रहेंगे। बल्कि ढैया में आपके कई प्रकार के काम आएँगे, कई लोगों से आपके संबंध बनेंगे, बहुत से कार्य आप एक साथ करना चाहेंगे, उसमें काफ़ी कुछ आपको सफलता मिलेगा, परंतु आपको अपने समय के अनुकूल आपको आलस्य का त्याग करना बहुत अनिवार्य है।
अब हम आपको ये बताना चाहते हैं कि गुरु चूँकि जब आपके मिथुन राशि में आएगा और ये 2 अप्रैल 2026 को मार्गी होगा, तब ये आप मान के चलिए कि गुरु का मार्गी होना आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। 5 नवंबर 2026 को गुरु पूर्ण रूप से अपने वापस कर्क राशि यानी कि अपने उच्च राशि में आएगा, परंतु आपके अष्टम घर में आएगा, इसलिए आप वाहन आदि चलाते समय सावधानी रखिए। शेयर सट्टा खरीदते समय आप उतना ही शेयर सट्टा में पैसा लगाइए कि अगर आपका कोई नुकसान भी हो जाए तो आपके ऊपर बहुत अधिक असर ना पड़े। अब चूंकि 2025 में राहु भी बदल रहा है, तीन ग्रह आप देखोगे, गुरु तो दो दो बार बदल रहा है, मिथुन राशि में जाएगा, मिथुन से फिर कर्क में जाएगा, कर्क से फिर वापस मिथुन में आएगा। तो गुरु तो इस बार काफी उछल भाग करेगा। राहु जब कुंभ राशि में आएगा, आपके भाई पराक्रम स्थान में आप बहुत भाग दौड़ करोगे। अब चूंकि राहु 18 मई 2025 को ये मीन राशि से कुंभ राशि में आएगा। राहु हमेशा बकरी रहता है, यानी हमेशा उल्टा चलता है। सारे ग्रह सीधे चलते हैं, परंतु राहु और केतु हमेशा उल्टे चलते हैं। तो जब ये बकरी होके आपके पराक्रम घर में आएगा, अब यहाँ से आपको अपने जीवन साथी धर्मपत्नी का सम्मान करना चाहिए। उनकी स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है, समय पर आपको उनका इलाज करवाना चाहिए। और यदि आपके उनके किसी तरह के वैचारिक मतभेद उत्पन्न होते हैं तो आपको बहुत ही धैर्य का परिचय देना चाहिए, अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना चाहिए और आपको घर में पत्नी के सामने तो बिल्कुल शेर नहीं बनना चाहिए। हो सकता है आपकी पत्नी आपको कुछ व्यंग्यात्मक बात बोले किसी बात पे, लेकिन आप जितना अपने को धैर्य, क्योंकि आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि शनि की ढैया आपके ऊपर प्रारंभ हो जाएगी 29 मार्च से। इसके बाद आपको अपने जीवन साथी से जितना हो सके मित्रवत व्यवहार रखिए और उनका कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। अब ये राहु आपके भाग्य स्थान को देखेगा। भाग्य स्थान, अगर आप कोई धार्मिक पूजा पाठ करना चाहते हैं, कोई तीर्थ यात्रा करना चाहते हैं, तो और आपने अपना नियम, टाइम, तारीख फिक्स कर दिया है, तो वैसे तो राहु उसमें कुछ ना कुछ व्यवधान उत्पन्न करने का प्रयास करेगा, कोई ना कोई काम आपका आ जाएगा, कहीं से बड़ा काम बन जाएगा, बड़े काम का ऑर्डर मिल जाएगा। अगर आप व्यापार बिजनेस करते हैं तो व्यापार बिजनेस इतनी अच्छी चलने लगेगी कि आप व्यापार को देखते हुए अपने यात्रा को आगे पीछे टाल मटोल कर सकते हैं। परंतु आप अगर अपने धार्मिक यात्रा में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं तो आप ये समझिए कि आपका सारा समय काम समय से चल रहा है। इसके बाद में अब आप देखोगे कि राहु यहाँ बैठ के और आपके लाभ घर को देख रहा है। जब राहु लाभ घर को देखता है तो आपको अत्यधिक लाभ मिलता है। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको मैंने ये बताया है कि शनि की जब ढैया आएगी, कुछ समय के लिए अधिकारी से थोड़ा आपके विचार कम मिल सकते हैं, लेकिन यह है कि आपका अगर स्थान परिवर्तन आप चाह रहे हैं तो निश्चित आपको स्थान परिवर्तन मिलने का योग है। आप नौकरी बदलना चाहते हैं, आपको अच्छी नौकरी प्राप्त होगी, आप इसके लिए प्रयास कर कीजिए, लेकिन अपने अधिकारियों से, बड़े बुजुर्गों से, पिता से किसी भी तरह के आप वैचारिक मतभेद उत्पन्न ना होने दें। जितना हो सके आप धैर्य का परिचय दीजिए। सबसे अच्छा उपाय हम आपको ये बताना चाहेंगे कि अगर हो सके तो आप प्रतिदिन गाय को रोटी गुड़ के साथ खिलाएं। अगर आप रोज नहीं खिला सकते हैं तो गुरुवार के दिन और शनिवार के दिन आप गाय को रोटी या कोई भी खाने वाली गाय को चीज, जैसे हरी घास हुआ या आपके घर में जो सब्जियां बनती हैं उनके जो छिलके निकलते हैं वो छिलके भी अगर आप गाय को खिलाएंगे तो ये भी गौदान में आता है। इसलिए आपको ध्यान ये रखना है कि गाय को वैसे तो जीवन पर्यंत गाय को कुछ ना कुछ आप खिलाते रहिए, आपके भाग्य में कोई भी व्यवधान आएगा तो वो अधिक दिन तक टिक नहीं पाएगा। लेकिन ढैया के समय आपको अधिक इस बात पर ध्यान रखना चाहिए। दूसरी चीज़ यह है कि अगर कोई बड़ा बुजुर्ग आपके घर में बीमार है तो उसकी सेवा करनी चाहिए, उसके साथ आपको कुछ समय बैठना चाहिए, बहुत मित्रवत व्यवहार करना चाहिए, उनको शारीरिक सुख देना चाहिए, जैसे उनका हाथ पैर दबाइए। इसके अलावा भी अगर आप अन्य जगह पर भी गरीबों को या बीमार लोगों को की सहायता करते हैं तो यह ढैया आपके लिए एक प्रकार से आशीर्वाद बनकर आपका काम करेगा।
अब हम आपको गुरु के बारे में एक बार और बताना चाहते हैं, क्योंकि गुरु आपके राशि का स्वामी है। जब गुरु यहाँ अष्टम घर में आपके आएगा तो यह आपको देश विदेश की यात्रा कराएगा। अगर आप कोई दूर की यात्रा करना चाहते हैं, कोई विदेश की यात्रा करना चाहते हैं, निश्चित तौर पे गुरु आपको दूर की यात्रा कराएगा। वैसे तो यात्रा के दौरान आपको ज़रूर थोड़ा तनाव मिलेगा, लेकिन यात्रा आपका सफल रहेगा। गुरु आपके जब कंठ भाव, धन भाव, वाणी भाव को देखेगा, आपका बातचीत करने का तरीका बहुत अच्छा हो जाएगा, लेकिन थोड़ा आपके अंदर ईगो यानी कि अहंकार आ सकता है। आप अहंकार को अपने ऊपर हावी ना होने दें, तो यह आपके लिए वर्ष 2025, 2026 और 2027 आपके लिए बहुत अनुकूल सफल होने वाला है। अब क्योंकि हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि गुरु अभी वर्ष 2025 के प्रारंभ में आपके रोग शत्रु कर्ज स्थान में बैठेगा, तो ये आपके दसम घर को देखेगा। अधिकारियों के साथ आपके संबंध में सुधार होगा। अगर आपकी कोई पदोन्नति होने वाली है तो आपकी पदोन्नति होगी, और अगर आप कोई नौकरी आदि के लिए प्रयास कर रहे हैं तो इसमें आपको पूरी तरह से सफलता मिलेगी। अब चूंकि जैसे शनि की ढैया चल रही है धनु राशि पे, साथ ही साथ अगर किसी का शनि की दशा भी चल रही है तो आपको शनि भगवान का मंत्र स्तोत्र जरूर पढ़ना चाहिए। आप अधिक नहीं पढ़ सकते हैं तो सिर्फ 11 बार 21 बार ओम सम शनैश्चराय नमः का मंत्र जाप कर लीजिए। और शनि भगवान का यदि आपके घर के आसपास मंदिर है तो शनिवार के दिन आपको जरूर दर्शन करने जाना चाहिए। साथ ही साथ सरसों का तेल आप अपने बीसों नाखूनों में शनिवार के दिन लगाइए। अगर हो सके तो आप पूरे बदन में भी सुबह के समय लगा के बाद में अच्छे से स्नान करके अपने काम पे जाइए। इससे आप चुस्त दुरुस्त रहेंगे, आपके शरीर में एनर्जी बनी रहेगी और कोई भी नया काम आप करने से तुरंत आपके अंदर एक उत्साह बना रहेगा। फिर भी हम आपको ये ज़रूर बताना चाहेंगे कि जब आप तक आपकी ढैया चल रही है, आप अपने घर में बड़े बुजुर्गों का सम्मान कीजिए, अपने माता-पिता का भी आदर कीजिए, उनकी आज्ञा का पालन कीजिए। जितना अधिक आप अपने माता-पिता का आज्ञा का पालन करेंगे, उतना अधिक यह शनि आपके लिए हर तरह से लाभ देने वाला है। अब चूंकि शनि आपके चतुर्थ घर में है आपको वाहन आदि खरीदने का भी योग बताता है। इसलिए एक बार ये ध्यान करके कि जो भी वाहन आदि आप खरीदने जा रहे हैं, उसको अच्छी तरह से सोच विचार कर, क्योंकि वाहन आदि बार बार खरीदे नहीं जाते हैं। आप एक बार अच्छे से वाहन खरीदिए और अगर आप सेकंड हैंड का कोई वाहन खरीद रहे हैं तो आपको अच्छी तरह से उसकी जाँच पड़ताल करके ही वाहन खरीदना चाहिए। अब शनि के बैठने से यह है कि आपकी माता जी का आपको भरपूर सहयोग मिलेगा, आपका आपकी माता के साथ बहुत अच्छे संबंध रहेंगे। साथ ही ये भी है कि मित्रों के मामले में थोड़ा गुमराह होने की ज़रूरत नहीं है। मित्र अगर आपसे सहायता की इच्छा करते हैं तो चूँकि शनि यहाँ बैठकर आपके रोग, शत्रु, कर्ज स्थान को देख रहा है, आप उतना ही धन दीजिए कि जितना धन आपको वो आराम से वापस कर दे। और धन देने से पहले आप अच्छी तरह सोच विचार करके ही धन दीजिए कि ये धन हमको गारंटी के साथ वापस मिलेगा ही मिलेगा। यदि इसमें कोई समस्या आती है तो शनि भगवान की आप जितना अधिक पूजा करेंगे उतना अधिक शनि महाराज आपको सहायता करेंगे। तो मित्रों, आज मैंने आप लोगों को धनु राशि के लोगों का आने वाला ढाई वर्ष कैसा होगा इसके बारे में मैंने आपको जो बताया है, मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना मत भूलिए। नमस्कार।